नमस्कार दोस्तों, धार्मिक मान्यताओं के अनुसार कुछ ऐसी वस्तुएं हैं जिन्हें लांघने से व्यक्ति बहुत बड़ी मुसीबत में पड़ सकता है। जाने माने pandit suresh pandey जी बताते हैं, अगर रास्ते में पांच चीज़ें दिखाई दें तो इन्हें गलती से भी नहीं लांघना चाहिए, और अगर गलती से इन्हें लांघ दिया है तो वीडियो के अंत में इसका उपाय भी है, ताकि आपको किसी प्रकार की हानि का सामना ना करना पड़े। इसलिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। नंबर एक, नाली का पानी। बाहर जाते समय इस बात का ध्यान रखें कि आप किसी ऐसे पानी को ना लांघें जिससे किसी ने स्नान किया हो, क्योंकि इसमें दूसरे व्यक्ति के शरीर की नकारात्मक ऊर्जा होती है। इससे आप बहुत सारी परेशानियों से घिर सकते हैं। नंबर दो, बालों का गुच्छा। बालों का प्रयोग तंत्र और टोटके आदि के लिए किया जाता है। आपको रास्ते में सड़क पर बालों का गुच्छा दिखे तो उसे भूल कर भी ना लांघें, इससे आपको बहुत सारी परेशानियां घेर सकती हैं। नंबर तीन, मृत जानवर की अस्थियां। अगर सड़क में कहीं मृत जानवर दिखाई दे तो उसको देखते ही अपनी दिशा बदल दें। किसी भी सूरत में उस मृत जानवर को क्रॉस ना करें, ना ही इनके ऊपर से गाड़ी गुजरने दें। इन चीज़ों के आसपास बुरी हवाओं का वास हो सकता है। नंबर चार, नींबू और मिर्ची। सनातन परंपरा के अनुसार अक्सर लोग घरों को बुरी नज़र से बचाने के लिए नींबू मिर्ची का टोटका करके सड़क किनारे फेंक देते हैं। ऐसे में आपको अगर कहीं नींबू मिर्च पड़े हुए मिल जाएं तो इस पर गलती से भी पैर ना रखें और उसके पास से भी ना गुजरें। नंबर पाँच, भोजन। अक्सर लोग चौराहों पर अपने पितरों के लिए खाना रख देते हैं, जो राहु ग्रह का प्रतिनिधित्व करता है और पितृ भी राहु को ही प्रदर्शित करते हैं। ऐसे में इन चीज़ों से दूरी बनाकर रखना चाहिए। नंबर छः, राख। यदि सड़क में कहीं लकड़ी की राख दिखाई दे तो उसे कभी भी नहीं लांघना चाहिए। इससे भी नेगेटिविटी निकलती है, जो पार करने वाले जातक के शरीर या स्वास्थ्य पर सीधा असर डालती है। अगर आपने गलती से इनमें से किसी चीज़ को लांघ दिया है तो घर आकर स्नान करें और अपने शरीर पर गंगा जल के छींटे मार लें और गाय का घी, दूध और मक्खन इन सबको मिक्स कर लें। घर के मंदिर में भोग लगाकर इसमें थोड़ा अपनी जुबान पर रखें, इससे आपके शरीर की शुद्धि हो जाएगी। जानकारी पसंद आई हो तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब।